Good morning class, class मैं आज आपको बड़ी की छोटा उ पढ़ाऊंगी बड़ी की मात्रा के सब्द मैंने कल आपको बताया थे class में आज मैं आपको छोटा उ बताऊंगी छोटा उ के सब्द और मात्राएं और उ की मात्रा से पोयम कविता मैं आपको बढ़ाऊंगी चाहिए मैं सबसे पहले आपको बताती हूँ यह क्या है आपको यह पता है यह छोटा उठ से सब्द क्या होते हैं देखे पढ़िए यह यह क्या है गिफ्ट को हिंदी में क्या कहते हैं उपहार फिर इदार आएए उस उठ उचल उलटा उदाश उनका इउधर उड़ना उगना उजाला उतरना उपाए उपवन फिर उ की मातरा कैसे लगती है यह बड़े उ की मातरा है यह छोटे उ की मातरा है तो यह छोटे उ की मातरा यह बड़े उ की मातरा तो अभी मैं आपको यह नहीं बता रही हूँ तो इसलिए मैं इसको रख कर दूँगी मैंने आपको बताने के लिए सिर्फ बनाई थी तो आएए मैं आपको बताती हूँ उ की मातरा देखें यहां पर बनी हूँ है और यह उ लिखा हुआ है तो मैंने आपको बड़ी के मातरा के सब्द बताया था तब भी मैंने यह बताया था और से पहले मैंने जो सब्द बताये तो इसमें भी मैंने यह बताये था मुख कुरसी उलाहा क्या लिखा हुए है जुलाहा सुबाह दुकान बगुला साबुन चुहिया मुरगा पिर देखो कचुवा देखो यह कचुवा बना हुआ है इसके बाद आएए देखते हैं उ की मात्रा से सब्द पूदीना देखे पूदीना बना हुआ है पूटिया बूढिया गुलाब चित्र को आप देखेंगे देखते ही आप चित्र को सब्द को समझ जाएंगे सूराही, चुनरी, कुरता, बूल बूल फिर पढ़ें मुरगा, मुरगा सुबा उठ, सुबा सुबा उठ जाता है कौन सुबा सुबा उठ जाता है, मुरगा सीडियाज, चुगती, दाना दाना क्या चुकती है, दाना दाना तुम भी सुबा सुबा उठ जाना साबुन मल मल कर नहाना किसे कह रही है बच्चों से कह रही है तुम भी सुबा जल्दी उठ जाना और साबुन मल मल कर नहाना इसे बार आई है इदा देखाती हूँ मैं अभ्यास करना उ वर्ण पर गोला लगाए तो यह देखो क्या बना हुआ है उपवन है तो जहां पर उ लिखा होगा वहां पर हमको क्या करना होगा गोला लगाने न फिर उल्लू उपखार उल्ल्टा फिर यहां पर यह उ की मात्रा पर गोला लगाए उ की मात्रा पर गोला लगाए क्या लिखा हुआ ये बना क्या हुआ है बुल बुल तो उ की मात्रा पर हमने लगा दिया गोले साबुन कूर्ता बबुला फिर क्या लिखा हुआ है उ के उ के स्थान पर उ की मात्रा लगा कर सब लिखें क्या लिखा हुआ है धर नूश इसके बाद गुड़ी ली या प्रिया पे नूग गुड़ गुड़ी ना इसके बाद मैं आपको इदर बताती हूँ प्रिकना है सही इस्थान पर उकी मात्रा लगाएं पूल पूल चुड़ी या चुड़ी कचुवा फिर यहाँ पर जोड़ कर लिखें मु कुट तो मा पहले मा बना हुआ है तो मा मा में उकी मात्रा कुट फिर यहाँ पर चित्र को देखना है और लिखना है क्या लिखना है यह क्या है गू-ला-ब फिर यहाँ परी यहाँ फिर यह क्या बना हूँ मुकुर्ण करना या सकते रहना है